Welcome to tuition CBSE, एक फ्री एजुकेशन का प्लेटफॉर्म जहां पर CBSE के हर प्रश्न का उत्तर आपको मिल जाएगा। चलिए करते हैं प्रश्न उत्तर का सेशन शुरू। तुम्हें कहानी में कौन सबसे अच्छा लगा? कुछ बच्चे चाहेंगे कि हम हाथी का नाम लिखें यहां पर, क्योंकि हाथी ने भी चुपके से या चुपचाप से जल्दी से मक्खी की बात मान के उसे प्रणाम किया और उससे बहस नहीं की। लेकिन अगर मैं अपनी राय आपको बताऊं तो कहानी में लोमड़ी सबसे अच्छी लगी, क्योंकि उसकी समझ से ही मक्खी का घमंड दूर हो सका। क्योंकि मक्खी को बहुत शेखीबाजी का घमंड आ गया था, उसे दूर करने में लोमड़ी ने अच्छा काम किया, तो लोमड़ी मुझे सबसे अच्छी लगी। सवाल यही था तुम्हें कौन अच्छा लगा, तो आपको भी लोमड़ी ही लिखना है, या फिर आप चाहें तो हाथी लिख सकते हैं, क्योंकि हाथी ने मक्खी की बात मानते हुए उससे बहस नहीं की। मक्खी मकड़ी के जाल में फंस गई, फिर क्या हुआ होगा, कहानी आगे बढ़ाओ। आप सब जानते हो कि मकड़ी जाला इसलिए बुनती है ताकि उसके अंदर आकर के कोई ना कोई कीड़ा जैसे कि मक्खी या मच्छर फंस जाए और वो उन्हें खाकर के ही तो अपना जीवन चलाती है। इसलिए मक्खी जब उस जाल में इतना फंस गई कि हिल भी ना सकी, तो उसका सारा घमंड एक छोटी सी मकड़ी ने तोड़ दिया। यह तो सच है, यहां तक तो कहानी में लिखा है। मकड़ी ने मक्खी को चट कर लिया, ऐसा आगे चल के हुआ होगा, क्योंकि जो मकड़ी है उसका खाना ही मक्खी या छोटे-छोटे कीड़े होते हैं। बच्चों आगे चलते हैं। अगर कहानी का नाम मक्खी को ध्यान में न रखकर लोमड़ी और शेर को ध्यान में रखकर लिखा जाए तो क्या-क्या नाम हो सकते हैं। शेर के बारे में हम जानते हैं कि शेर जो था वो थोड़ा सीधा था, क्योंकि उसने मक्खी से बहुत जल्दी हार मान ली और उसने कोई उपाय नहीं लड़ाया, उसे बस अपने सोने पर ध्यान देना था, उसने खुद को जख्मी भी कर लिया। लेकिन जो लोमड़ी थी वो बहुत चालाक थी। तो यहां हमें लोमड़ी और शेर के नाम से अगर नाम देने हो तो दो नाम आप दे सकते हैं, एक चालाक लोमड़ी बुद्धू शेर, और दूसरा नाम हो सकता है शेर और लोमड़ी। शेर और लोमड़ी ही वो जानवर थे जिनसे सबसे ज्यादा मक्खी की इस कहानी के हिस्से जुड़े हुए हैं। अगर तुम कहानी को एक और नया शीर्षक दो, यह शीर्षक कहानी के पात्र पर नहीं होना चाहिए, तो क्या देंगे? मकड़ी और मक्खी। अब ये जो है ये कहानी के पात्र पर है, हमें एक ऐसा शीर्षक भी देना है जो कहानी के पात्र पर ना हो, तो वो हो सकता है ghamandi का सर नीचा।
ठीक है, क्योंकि जो घमंड करते हैं उनको नुकसान होता है, या फिर फंस गई मक्खी। ठीक है, तो अब हमने क्या सीखा कि हम अपने शीर्षक में एक शिक्षा भी दे सकते हैं, जैसे ghamandi का सर नीचा, और ये हमारे दूसरे प्रश्न का उत्तर बन गया। बच्चों चलते हैं आगे। मक्खी ने जब शेर को जगाया तो वह aagbaboola हो गया। तुम्हें जब कोई गहरी नींद से जगाता है तो तुम क्या करते हो? बच्चों आप लोग को गहरी नींद से सबसे पहले तो मम्मी या पापा जगाते होंगे। आप कुछ नहीं कर सकते, आपको उठना पड़ता है। हालांकि आपका मन होता है सोने का, तो संडे को वो आपको सोने भी देते होंगे। मुझे तो मम्मी या पापा ही उठाते हैं, कभी-कभी बुरा लगता है पर गुस्सा नहीं कर सकते, क्योंकि मम्मी या पापा पे गुस्सा करना बुरी बात होती है। मक्खी उड़ाते उड़ाते शेर ऊब गया था। ऊब गया यानी बोर हो गया था। आप कौन-कौन सी चीज करते करते ऊब जाते हो? पढ़ते पढ़ते। हाँ बच्चों ये सच है, कभी-कभी बहुत सारा होमवर्क मिल जाता है तो पढ़ते पढ़ते हाथ थक जाता है, और कभी-कभी एग्जाम में हमें बहुत सारे वीडियोस देखने पड़ते हैं। मेरे वीडियोस जब आप देखते हो तब भी थकान होती है, तो पढ़ते पढ़ते भी कभी-कभी ऊब जाते हैं। मोबाइल में खेलते खेलते और घर पर बैठे बैठे भी ऊब जाते हैं। तो बच्चों यही आप लिख सकते हैं कि कौन सी ऐसी चीजें हैं जिसे करते करते आप ऊब जाते हैं। वैसे खेलते खेलते आप ऊबते कम ही होंगे, लेकिन मोबाइल में खेलते खेलते इसलिए ऊब जाते हैं क्योंकि उससे रोशनी आती है, तो मोबाइल में खेलना होती बुरी बात है। मान लो कि तुम शेर हो, मक्खी ने जो तुम्हारे साथ कुछ भी किया तो लोमड़ी को बताओ। अब शेर अपनी बात लोमड़ी को बताएगा कि एक मक्खी थी, बहुत ghamandi थी, उसके कारण मैं घायल हुआ, तो कैसे बताएगा? देखो, मक्खी की बातों में आकर मैं उससे लड़ने लगा क्योंकि मक्खी ने चैलेंज कर दिया था शेर को, हिम्मत तो मुझे हरा के दिखाओ, और खुद को ही घायल कर लिया, जो कि सच है। मक्खी के कारण ही शेर के पूरे चेहरे पर खून आ गया था, उसने घायल कर लिया था। वो बहुत ghamandi है और सबको तंग करती है। तो जब भी हम किसी को अपनी बात बताते हैं तो हम जैसा फील करते हैं बच्चों, जैसा महसूस करते हैं वो भी साथ में बताते हैं। तो यहां पर शेर ने भी पक्का बताया होगा कि मक्खी बहुत ghamandi है और सभी को तंग करती है। ये कितने अच्छे प्रश्न उत्तर हैं और हमने कितना कुछ सीखा इस पाठ में। अब हमें यह बताना है कि शेर भोजन करके आराम कर रहा था, आप क्या करते हो? अब हमें बताना है अक्सर और कभी-कभी। देखो बच्चों, हम हर काम हमेशा तो कर नहीं सकते, तो अक्सर का मतलब होता है ज्यादातर। मतलब जैसे हफ्ते में सात दिन है तो आप सात में से छह दिन वो काम करते हो, लेकिन एक दिन भूल सकते हो, कहीं और हो तो छूट सकता है। तो सबसे पहले हम जानेंगे हम अक्सर और कभी-कभी क्या करते हैं।
अक्सर आप खाना खाने के बाद थोड़ी देर चलते हो ताकि भोजन पच जाए, जो कि एक अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी बिना चले ही सो जाते हो। अब कितने बच्चे ऐसे हैं जो खाने के बाद जल्दी से सो जाते हैं? हाथ उठाएं। नहीं बच्चों, आपको खाने के बाद एकदम से नहीं सोना चाहिए। थोड़ी देर मम्मा की उंगली पकड़ के, चाहे घर में ही दो तीन चक्कर जरूर काटने चाहिए, इससे हमारा खाना पच जाता है। तो अक्सर थोड़ा चलना चाहिए ताकि खाना पच जाए। कभी-कभी सो जाओ, समझ में आती है जब आप थक जाते हो, ठीक है। अब हमें सोचना है, शेर ने भोजन में क्या खाया होगा, पाठ में ये नहीं बताया था, तो हमें ये बताया नहीं था कहानी में, पर अब आप तीसरी क्लास के बच्चे हो ना, तो आपको सोचना आना चाहिए। शेर क्या खाता है? शेर टॉफी, बिस्किट, पिज्जा ये तो खाता नहीं है, ब्रेड भी नहीं खाता, तो शेर ने जरूर किसी जानवर का मांस खाया होगा, है ना। अब है आप क्या खाते हो, मुझे पता है आप खाते हो रोटी, सब्जी, चावल, फल, यही चीजें सब बच्चों को खानी भी चाहिए, क्योंकि हम शेर तो हैं नहीं जो हमेशा जानवर का मांस खाएंगे। हम तो हैं इंसान, और इंसान रोटी, सब्जी, चावल और बहुत कुछ खाता है, जैसे कि फल भी खाते हैं। चलें बच्चों आगे। अब चित्र से हमें कहानी बनानी है। यहां पर एक चित्र दिया गया है जहां पर मक्खी और शेर बात कर रहे हैं। आपको क्या लगता है कि मक्खी शेर से क्या कह रही होगी? मक्खी शेर से कह रही थी, मैं, मैं तुमसे भी लड़ सकती हूं, हिम्मत है तो आओ, यानी उसे उकसा रही थी, चैलेंज दे रही थी। यहां पर शेर मक्खी से क्या कह रहा है? मक्खी बहन अब मुझे छोड़ दो, मैं हारा तुम जीती, बस। इन दोनों घटनाओं के बीच में शेर ने अपने आप को इतने पंजे मारे कि वो पूरा लहूलुहान हो गया, ठीक है। अब यहां पर मक्खी हाथी से क्या कह रही है? चल मुझे प्रणाम कर, अरे हाथी मुझे प्रणाम कर। और अब ये मक्खी इस लोमड़ी से क्या कह रही है? अरे ओ लोमड़ी चल मुझे प्रणाम कर। तो हमें इन चित्रों से सोचना है कि क्या-क्या हुआ होगा। अब यहां पर मक्खी मकड़ी के जाल में फंस गई। उससे पहले लोमड़ी ने मक्खी से क्या कहा? कहा मकड़ी आपको गाली दे रही थी, उसकी भी खबर लो ना, क्योंकि ये जो लोमड़ी थी इसने बहुत समझदारी दिखाई। अब हम सच में बताते हैं सबसे ghamandi कौन था। उसका नाम था मक्खी। सबसे चतुर या चालाक कौन था? उसका नाम था लोमड़ी। और सबसे समझदार कौन था? हाथी, क्योंकि उसने बहस ही नहीं करी। सबसे डरपोक कौन था? शायद शेर, क्योंकि शेर खुद को घायल तो कर रहा था पर मक्खी से हार भी मान गया। उसने चालाकी से मक्खी को कोई भी सजा देने की सोची भी नहीं। सबसे चतुर कौन था? फिर से लोमड़ी। तो लोमड़ी चतुर भी थी और सबसे चतुर भी थी।
आलसी कौन था? हम सब जानते हैं कि यहां पर किसने लड़ाई करने की सोची भी नहीं और उपाय भी नहीं निकाला, बस अब चलता चला गया, क्योंकि वो था सबसे विशालकाय हाथी। तो बच्चों, ये सारे के सारे इस कहानी में थे और ये जानवर अपनी अपनी क्वालिटीज यानी अपने चरित्र की विशेषताओं के लिए हम पहचान सकते हैं। चलते हैं बच्चों आपके साथ अगले पन्ने पर। अब यहां पर एक सवाल है, चुटकी बजाने का मतलब होता है कोई भी काम बहुत जल्दी कर लेना। जब हम इस पाठ को पढ़ रहे थे तब मैंने आपसे कहा था ना, चुटकी बजाते ही। तो अब सवाल है कौन-कौन से काम हम चुटकी बजाते ही कर लेते हैं। मैं चुटकी बजाते ही तैयार हो जाता हूं। हां बच्चों, क्योंकि सुबह जब आपको जल्दी से स्कूल जाना होता है, दस मिनट रहते हैं, तो आप जल्दी से नहा के तैयार हो जाते हैं। ये सच है कि आप चुटकी में तैयार हो जाते हैं। मैं चुटकी बजाते ही खाना भी खा लेता हूं, ये एक अच्छी बात भी है, लेकिन खाना धीरे-धीरे खाना चाहिए। चुटकी बजाते खा तो लेते हैं, पर हमें खाना धीरे-धीरे खाना चाहिए। ठीक है प्यारे बच्चों, अब, अब हमें एक टोली बनानी है, उसका एक लीडर बनेगा, बाकी बच्चों को काम देना है, चुटकी बजाते ही करना होगा। जैसे बाहर से पार प-, पांच पत्तियां लाओ। तो मैं भी आपको एक काम देना चाहता हूं बच्चों, करोगे ना वादा? करो फिर वादा। ये बात, अब जो मैं काम आपको देने जा रहा हूं उसे इस वीडियो को खत्म करते ही चुटकी बजा के करके दिखाना। वो काम है चुटकी बजाते ही दो अक्षर वाले बिना मात्रा के पांच शब्द। बहुत आसान काम है, चुटकी बजाते ही कर लेंगे क्योंकि आप कक्षा तीन के बच्चे हैं। क्या करने हैं? दो अक्षर वाले बिना मात्रा के पांच शब्द लिखने हैं। बहुत आसान है। आगे चलते हैं। अब हमें जो मकड़ी है, ठीक है, उसे रास्ता बताना है जहां पर उसको सबसे ज्यादा जाले मिले। हम सब जानते हैं कि मकड़ी के जाले में उसका खाना फंसा होगा। सबसे ज्यादा जाले कौन से रास्ते में है? क्या वो एक है, वो दो है, वो तीन है या वो चार है? देखें, वो रास्ता है चार। चार में एक जाला यहां पर है और नीचे जाके दूसरा, तीसरा, चौथा, लौटते हुए पांचवा, फिर छठा, सातवां, आठवां। देखो ना बच्चों, अगर मकड़ी इस वाले रास्ते से जाएगी तो उसे खाने को bharpet भोजन मिल जाएगा, क्योंकि वहां पर जाले हैं आठ। आठ जालों वाला रास्ता है चार। हमने तो बहुत कुछ सीखा है इस पाठ में बच्चों। चलो अब हमें इन वाक्यों को अपने ढंग से लिखना है, आपकी अपनी भाषा में, आपके अपने तरीके से। ढंग का मतलब आपके तरीके से। शेर aagbaboola हो उठा, यानी शेर गुस्सा हो उठा, ठीक है। उसकी जरा खबर लोना, यानी हम कई बार मम्मा से कहते हैं कि आपके बड़े भाई जो आपको तंग कर रहे हैं, बड़ी बहन, उसकी खबर लो, मतलब आप उसकी शिकायत लगाते हैं तो उसको भी थोड़ा समझा कर आओ, आप ऐसा कहना चाहते हो, है ना बच्चों। उस मकड़ी को तो मैं चुटकी बजाते ही, अभी हमने देखा काम बहुत जल्दी करने को चुटकी बजाना, तो उस मकड़ी को तो मैं झट से खत्म कर सकती हूं, मार सकती हूं। तो झट से का मतलब भी वही होता है, चुटकी बजाते ही। जंगल के राजा के मुंह से ऐसी भाषा कहीं शोभा देती है, शोभा मतलब अच्छी लगती है, तो आपको यही लिखना है, जंगल के राजा को ऐसे बात नहीं करनी चाहिए। बच्चों, आप कितना सब कुछ जानते हो और आपके साथ मुझे कितना मजा आता है पता भी है। मकड़ी की बात आपसे मैं कर सकता हूं, शेर की, हाथी की, मक्खी की। अगर मैं ये बात अपने घर पे किसी से करना चाहूं तो नहीं कर सकता, तो मेरे सबसे अच्छे दोस्त तो आप ही हुए ना, जिनसे मैं इतनी प्यारी प्यारी बातें कर सकता हूं। चलो बच्चों, अगले वाले इस गतिविधि में बहुत मजा आने वाला है। हमें यह बताना है कौन-कौन से जानवर कहां-कहां पाए जाते हैं। अब हमें बताना है उड़ते मंडराते देखा है कौन से जानवरों को जलते बल्ब के आसपास, उसे हम कहते हैं कीट पतंगे। ये जो पतंगे होते हैं इनके पंख होते हैं, टिड्डी जैसे दिखते हैं। कभी भी बल्ब जला दीजिए ये पक्का आएंगे। आप आपके घर के बाहर का बल्ब जब जलाते हैं तो आपने देखा होगा ये छोटा सा कीड़ा उड़ करके उसके पास आ जाता है, इसे कहते हैं patanga. खेतों में कौन आता है बच्चों? खेतों में टिड्डियां आ जाती हैं क्योंकि उन्हें फसल खाना बहुत अच्छा लगता है। यहां पर टिड्डी का पूरा का पूरा दल आता है, बहुत ज्यादा संख्या में एक साथ आते हैं। इकट्ठे पानी के ऊपर, पहली बात घर के आसपास पानी को इकट्ठा मत होने देना बच्चों, क्योंकि उस पर ये आ जाते हैं मच्छर, और ये इतने खतरनाक होते हैं कि इसके काटने से हमें बीमारी हो जाती है। उल्टी दस्त, ये तो छोटी बीमारी है, मलेरिया भी हो जाता है। हमें ख्याल रखना है कि घर के आसपास गंदा पानी इकट्ठा हो ही ना, क्योंकि उस पर कौन आ जाता है? मच्छर। फूलों पर प्यारी तितलियां आती हैं, ये सुंदर होती हैं, फूल से पराग लेती हैं और जाके अपना शहद बनाती हैं।
कचरे के ढेर पर मक्खी और मच्छर दोनों आते हैं। हलवाई की मिठाइयों पर मक्खियां आती हैं क्योंकि उसे मीठा खाना पसंद है, पर मक्खियां क्योंकि गंदगी पर भी बैठती हैं और फिर वो जाके मिठाई पे बैठती हैं। इसलिए बच्चों, अगर कभी किसी मिठाई वाले ने अपनी मिठाई ढककर नहीं रखी तो मम्मा को कहना, मम्मा हम इस दुकानदार से मिठाई नहीं लेंगे, और उसे कहेंगे इसलिए नहीं ले रहे क्योंकि तुम मिठाई नहीं ढकते, उस पर गंदी मक्खी बैठी थी, क्योंकि उससे बीमारी लग जाती है। अब आपसे समझदार कोई है ही नहीं, आपको तो सब पता है। मक्खी लिखना आता है, म आधा क ख पर छोटी ई की मात्रा और यो, मक्खियों। ठीक है बच्चों, क्या तुम किसी शेखीबाज को जानते हो? कौन है वह और वह किस चीज के बारे में शेखी बघारता है? शेखी बघारना मतलब बड़ी बड़ी डींगे हाँकना, बड़ी बड़ी बातें करना। जैसे यहां पर कौन था शेखीबाज? मक्खी। कभी कहती शेर से डर नहीं लगता, हाथी को हरा सकती हूं, लोमड़ी तू मुझे प्रणाम कर, मकड़ी को तो मैं चुटकी में मसल दूंगी। ये सब बातें मक्खी करती थी। ऐसे शेखीबाज का नाम है। मेरे पड़ोस में एक लड़का है जो अपने पापा की दौलत पर हमेशा शेखी बघारता रहता है। बच्चों, हमारे मम्मी पापा हमारे लिए बहुत सारा पैसा कमाते हैं, पर हमें उस पैसे का घमंड अपने दोस्तों को नहीं दिखाना चाहिए, वरना आपके दोस्त भी आपके लिए ऐसा कहेंगे कि वो तो बहुत शेखी बघारता है। बल्कि अपना बैट, अपना बॉल, अपना पेंसिल शेयर करना चाहिए ताकि वो भी इस्तेमाल कर सके, आप भी, क्योंकि अच्छी दोस्ती आपस में चीजों को बांटने से बढ़ती है। और हां, आप शेखीबाज मक्खी थोड़ी हो। अब बच्चों, यहां पर हमने देखी warliart. इस warliart को आपने पाठ्यक्रम में ही, हिंदी के पाठ्यक्रम में ही कक्षा एक में और कक्षा दो में बहुत कुछ देखा है। ये warliart महाराष्ट्र की एक chitrashaili है, पुरानी वहां की एक प्रजाति है जो इसे बनाती है। इस warliart के इस चित्र में आपको क्या दिखाई दे रहा है? मुझे दिखाई दे रहा है कोई झाड़ू लगा रहा है, पक्षी दाना चुग रहे हैं, यहां पर कोई खेती बाड़ी कर रहा है, कोई बीज बो रहे हैं। तो मुझे यहां पर मेहनत करते लोग दिखाई दे रहे हैं। चलो सुनो कहानी। मेरा ग्राम। बच्चों, ग्राम का मतलब गांव, आप गांव भी लिख सकते हो। यहां सभी जल्दी उठ जाते हैं, ऐसा लग रहा है क्योंकि सब कोई मेहनत कर रहे हैं और ये समय सुबह का लग रहा है। आप ऊपर देखेंगे तो सूरज भी आपको दिखाई देगा। किसान बीज बोने लगते हैं। मैंने आपको कहा ना, कुछ किसान बीज बो रहे हैं, चिड़ियाएं दाना चुगने आती हैं, सभी अपना अपना काम करते रहते हैं। तो हमें इस कहानी में क्या सीखने मिला कि इस गांव में कोई भी आलसी नहीं है। अच्छा मेरे प्यारे बच्चों, मैं एक बात तो पक्का जानता हूं कि आप में से कोई भी आलसी नहीं है, क्योंकि आप सब जल्दी उठ के स्कूल जाते हो। तो अब वो टाइम आ गया है जब आप इस पाठ के सारे महत्वपूर्ण शब्दों को एक बार कॉपी में एक से लेकर बीस तक की संख्या तक लिख लो। इससे क्या होगा, जब आपकी टीचर आपका टेस्ट लेगी तो आपके नंबर नहीं कटेंगे, क्योंकि ये बहुत जरूरी है कि आप स्पेलिंग यानी कि मात्राओं का बहुत ध्यान रखो। ठीक है बच्चों, चलो मिलूंगा अगले पाठ में मैं, और आप खेलते रहना, कूदते रहना, लेकिन मोबाइल ज्यादा नहीं देखना, क्योंकि मोबाइल पर खेल खेलने से हम बाहर में अपना शारीरिक विकास नहीं कर पाते। बाय बाय बच्चों। Tuition CBSE का ये वीडियो आपको जरूर अच्छा लगा होगा। आप बाकी के वीडियोस के लिए हमारी वीडियो लाइब्रेरी में जाएं और अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें सब्सक्राइब और लाइक।